नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको शिमला मिर्च खाने के कुछ फायदों के बारे में बताएंगे। हरी, लाल, पीली तीनों शिमला मिर्च ही सेहत के लिहाज से बहुत ही फायदेमंद मानी जाती हैं, क्योंकि तीनों में ही विटामिन ए, विटामिन सी और बीटा कैरोटीन की भरपूर मात्रा पाई जाती है। शिमला मिर्च कई महत्वपूर्ण पोषक तत्वों जैसे कि विटामिन सी, फाइबर और एंटीऑक्सीडेंट से भी भरपूर होती है। इसके अलावा इसमें पर्याप्त मात्रा में मिनरल्स भी मौजूद होते हैं। तो आइए आज हम आपको शिमला मिर्च के कुछ फायदों के बारे में जानकारी देंगे। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप अपना वज़न घटाने को लेकर फिक्रमंद हैं तो शिमला मिर्च आपके लिए बहुत ही अधिक फायदेमंद हो सकती है, क्योंकि इसमें बहुत ही कम मात्रा में कैलोरी होती है जो वज़न घटाने में मददगार होती है। इससे मेटाबॉलिज्म की प्रक्रिया भी बढ़ती है। इसके अंदर बिल्कुल भी कैलोरी नहीं होती है, इसलिए यह खराब कोलेस्ट्रॉल को नहीं बढ़ाती है। साथ ही यह वज़न को मेंटेन करने के लिए भी योग्य मानी जाती है। शिमला मिर्च के सेवन से डायबिटीज़ में भी राहत मिलती है और शरीर में ब्लड शुगर लेवल स्तर बना रहता है। इसमें कैलोरी की मात्रा कम होती है, जिससे शरीर में ज़्यादा कैलोरी का संचय नहीं हो पाता है। विटामिन ए और विटामिन सी से भरपूर शिमला मिर्च एंटीऑक्सीडेंट्स का एक बहुत अच्छा माध्यम होती है। साथ ही दिल से जुड़ी बीमारियों, अस्थमा और मोतियाबिंद से बचाव में भी ये काफ़ी फायदेमंद मानी जाती है। शिमला मिर्च का प्रमुख तत्व कैने होता है, जो शरीर में दर्द के प्रभाव को घटाने का काम करता है। इसके सेवन से गठिया की समस्या से भी राहत मिलती है। पेन किलर ट्यूब या जेल में भी यह तत्व होता है, जिसे लगाते ही दर्द छूमंतर हो जाता है। इसमें विटामिन सी होता है, इसलिए यह वाइट ब्लड सेल्स को इन्फेक्शन से लड़ने में उत्तेजित करती है। इससे इम्यून सिस्टम मजबूत होता है। साथ ही शिमला मिर्च सांस संबंधित समस्याएं जैसे कि फेफड़े का इन्फेक्शन, अस्थमा आदि से भी बचाव करती है। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।